Hello friends, good evening everyone. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ वन वर्ड सब्सटीट्यूशन। पिछले लास्ट वीडियोस में हमने थर्टी डिस्कस करे थे, आज हम उससे आगे के वन वर्ड को डिस्कस करेंगे। जिस किसी ने भी पिछली वीडियोस को नहीं देखा हो उनको देखकर वन वर्ड्स को कंप्लीट करें। Let's begin. Question number thirty one, a poem written on the death of someone loved and lost, यानी कि ऐसी कविता जब कोई किसी की डेथ हो जाती है या कोई खो जाता है तो उसके गम में लिखी जाती है, तो उसको हम क्या कहते हैं? उसे कहते हैं एलिजी, यानी कि शोक गीत, किसी के दुख में लिखी जाने वाली कविता। Thirty two, a government run by a dictator means किसी भी डिक्टेटर के द्वारा चलाई जाने वाली सरकार को हम क्या कहते हैं? यानी कि किसी एक व्यक्ति के एक शासक के द्वारा चलाई जाने वाली को कहते हैं ऑटोक्रेसी, यानी कि निरंकुश राज्य, यानी कि एकतंत्रीय राज्य भी कहते हैं। जैसे कि पहले राजा महाराजाओं की सरकार हुआ करती थी, तब उसी को हम बोलते थे autocracy. Next one, question thirty three, one who hates mankind is called. ऐसा व्यक्ति जो मानव जाति से नफरत करता हो उसको क्या कहते हैं? हाँ, उसको हम कहते हैं मिसएंथ्रोपी, यानी कि मानव द्वेष, यानी कि मानव से द्वेष रखने वाला, घृणा करने वाला, उसको बोलते हैं misanthrope. Next thirty four, to examine one's thoughts and feelings, यानी कि किसी के विचारों को और भावनाओं की परीक्षा लेने को क्या कहते हैं? यानी खुद के विचार हम पर जांच रहे हैं, खुद की भावनाओं को जांच रहे हैं, तो उसको हम कहते हैं इंट्रोस्पेक्शन, यानी कि आत्मनिरीक्षण, यानी कि खुद की विचारों और भावनाओं का आत्मपरीक्षण करना, खुद का निरीक्षण करना, उसको बोलते हैं introspection. Okay, next one thirty five, a government by the nobles, ऐसी सरकार जो कुलीन कुलीन लोगों के द्वारा चलाई जाती है। कुलीन लोग मतलब जैसे कि जो बहुत धनी लोग होते, अमीर होते, उनको द्वारा जो सरकार चलाई जाती है उसको क्या कहते हैं? उसको बोलते हैं अरिस्टोक्रेसी, यानी कि अभिजात वर्ग या कुलीन वर्ग के द्वारा चलाई जाने वाली सरकार। Next one thirty six, anything written in a letter after it is signed, कुछ भी जो लेटर के में लिखा जाता है और लिखने के बाद जो साइन किया जाता है उसे क्या कहते हैं? यानी कि आपने पूरा लेटर लिख लिया, उसके बाद जो लिखा जाता है साइन करने के बाद उसको हम कहते हैं पोस्ट स्क्रिप्ट, यानी परिशिष्ट वाक्य या अनुलेख, लास्ट में जो लिखा जाने वाला भाग होता है। Next one thirty seven, A man of lax moral, ऐसा व्यक्ति जिसमें नैतिक चीज़ों की बहुत ही कमी हो, नहीं जो नैतिक मूल्यों को नहीं मानता हो, नैतिक मूल्यों का उसमें बहुत ही ज़्यादा अभाव होता है, ऐसे व्यक्ति को क्या कहते हैं? ऐसे व्यक्ति को कहते हैं लाइसेंटियस यानी कि अनैतिक। Next one thirty eight, the study of a ancient societies, यानी कि प्राचीन समाज का जो अध्ययन किया जाता था तो उस अध्ययन को क्या कहते थे? प्राचीन जो समाज होता है उसके अध्ययन जो किया जाता था उसको क्या कहा जाता था? उसको कहा जाता है आर्कियोलॉजी, यानी कि पुरातत्व विज्ञान जिसे हम कहते हैं। ठीक है, प्राचीन समाज का अध्ययन करना archaeology. Next one thirty nine, mania for stealing articles, यानी कि किसी भी आर्टिकल्स को चुराना, यानी कि जैसे कि किसी के साहित्य को चुराना, किसी की वस्तुओं को चुराना, उसको क्या कहते हैं? उसको बोलते हैं क्लेप्टोमानिया, यानी कि चोरी करने की जो बीमारी होती है उसे बोलते हैं चारियोमाद, यानी कि चोरी करने की बीमारी। हम नहीं करना चाहते हैं फिर भी वो चोरी करता है, उसे क्लेप्टोमानिया कहते हैं। एज असेंबली ऑफ हियरर्स, ऐसी सभा जहाँ पर सभी सुनने वाले लोग बैठे लोग हों, यानी कि सुनने वाले जो लोग होते हैं उनको क्या कहा जाता है? जैसे आप किसी असेंबली में बैठे होते हैं और कोई लेक्चर दे रहा होता है तो आपको क्या कहा जाएगा? ऑडियंस, यानी कि श्रोतागण या दर्शक। ओके, आगे बढ़ते हैं question number forty one, a disease which spreads by contact, ऐसी बीमारी जो संपर्क में आने से फैलती हो। ठीक है, जैसे कि आपकी आ, कुछ ऐसी बीमारियाँ होती हैं जो संपर्क में आने से फैल जाती है, कभी कभी तपेदिक भी होता है वो भी फैल जाता है, कॉन्टागियस ये संक्रामक रोग, ऐसा रोग जो संपर्क में आने से फैलता हो उसे संक्रामक कहते हैं, contagious. Next one forty two, a cure for all ills, सभी बीमारियों का इलाज। ऐसी कौन सी दवा होती है या ऐसा कौन सा शब्द एक होता है जिसे हम कहते हैं सभी बीमारियों का इलाज, तो उसे क्या कहा जाता है? जैसे कहते हैं रामबाण है किसी चीज़, जैसे पैनेशिया, रामबाण, ये दवाई तो रामबाण है, सभी के लिए बहुत ही उपयोगी है, उसे बोलते हैं पैनेशिया। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, forty three, A person who believes that the world can be made better by human efforts is known as. एक ऐसा व्यक्ति जो यह विश्वास करता है कि संसार को ह्यूमन एफर्ट्स यानी कि मानव के प्रयासों के द्वारा अच्छा बनाया जा सकता है, तो ऐसे व्यक्ति को कहते हैं मेलियोरिस्ट, यानी कि एक मेलियोरिस्ट होता है विश्व सुधारवादक जो होता है उसे बोलते हैं मेलियोरिस्ट। ठीक है, जो सोचता है कि ह्यूमन एफर्ट करो, अपने अच्छे अच्छे प्रयास करो, उससे संसार को अच्छा बनाया जाए। ठीक, next one forty four, the art of producing beautiful handwriting is known as, यानी कि ब्यूटीफुल हैंड राइटिंग मतलब सुंदर जो लेख होता है, लिखने की कला होती है, उसको क्या कहा जाता है? सुंदर जो लेख उसे बोलते हैं कॉलीग्राफी, सुलेख जैसे कहा जाता है, सुंदर सुंदर लिखना, सुलेख लिखो। पहले कहते थे छोटे क्लास में पढ़ते थे, अच्छी अच्छी सुलेख लिख कर लाओ, तो उसे बोलते हैं कॉलीग्राफी। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं हम। Forty five, in order to repair the leaking pipes we had to call the. अगर आपके घर में कोई पाइप ख़राब हो जाए और उसका रिपेयरिंग कराना हो यानी मरम्मत करानी हो, सही कराना हो, तो उसे आप किसे बुलाएंगे? हाँ जी, प्लम्बर को। तो क्या बोलते हैं उसे? प्लम्बर, नलसाज, यानी कि प्लम्बर पाइप सही करने वाले। ठीक है, next question forty six, a nap after lunch is called. ऐसी नैप, नैप मतलब होती नींद, ऐसी निंद्रा या नींद जो लंच के बाद होती है, यानी कि आपने खाना खा लिया, लंच कर लिया दोपहर का, तो दोपहर के में जो हम नींद आ जाती है उसको क्या कहते हैं? उसे बोलते हैं दोपहर की अल्प निद्रा यानी शिष्टा। दोपहर में आने वाली छूट थोड़ी देर के लिए नींद होती है उसे क्या बोलते हैं? शिष्टा यानी कि अल्प निद्रा। Okay, next one forty seven, the condition of self government is called. जी, अब इसको क्या कहते हैं? सेल्फ गवर्नमेंट, स्वयं की कंडीशन पर चलाया जाए, कंडीशन होती शर्त, स्वयं की किसी आप कंडीशन पर चलाई जाने वाली सरकार को क्या कहते हैं? उसे बोलते हैं ऑटोनॉमी यानी स्वायत्तता, स्वयं पर आधारित, हम खुद से अपनी सरकार चलाते हैं उसे बोलते हैं ऑटोनॉमी। ओके, खुद के नियम कानून पर। नेक्स्ट है forty eight, a place where the birds are kept, ऐसा स्थान जहाँ पर पक्षी रहते हों। सभी जानते होंगे ऐसे स्थान कौन सा होता है जहाँ पर पक्षी रहते हैं, बर्ड्स रहती हैं, चिड़ियाँ रहती हैं, उसे बोलते हैं एवियरी यानी कि पक्षी साल। Next one forty nine, Medical study of skin and its disease, यानी कि चिकित्सा हो, स्टडी यानी कि आपकी त्वचा में कोई डिसीज हो जाए, बीमारी हो जाए, त्वचा का जो अध्ययन किया जाता है बीमारी का, उसे क्या कहते हैं? उसे बोलते हैं डर्मेटोलॉजी, यानी कि त्वचा विज्ञान, त्वचा का बीमारियों का अध्ययन करना, डर्मेटोलॉजी, त्वचा विज्ञान। नेक्स्ट वन, फोर्टी के बाद नाइन के बाद आएगा fifty. A person who hates the institution of marriage is called. ऐसा व्यक्ति जो मैरिज से ही नफरत करता हो, उसे क्या हो, शादी करने से ही नफरत हो, या वो किसी भी इंस्टीट्यूशन हो उसका, उससे भी नफरत करता हो शादी वाला, तो उसे क्या कहते हैं? उसे बोलते हैं मिसोगैमिस्ट, यानी विवाह से नफरत करने वाला व्यक्ति मिसोगैमिस्ट कहलाता है। I hope video सभी को समझ में आ गया होगा। और आग, आज हमने फिफ्टी वन वर्ड्स कंप्लीट कर लिए हैं। जिस अगर अच्छे से सीखना है तो इनको राइट करें, लर्न करें। अगली नेक्स्ट वीडियो में हम इन्हीं की प्रैक्टिस करेंगे। ओके, अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो please like, share, comment and subscribe. तब तक के लिए bye bye and take care.